नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का इंडेन स्टेडी की इंदी यूटूब चैनल पर चलिए स्टार्ट करते हैं UPSI के 12 दिसंबर 2017 से 15 दिसंबर 2017 के और जीके कोसन है जिससे आपको ये पता चल जाएगा के जीके के कौन कौन से टॉपिक से कोसन पूछे जा रहे हैं दोस्तों आपको बता दूँ अगर आपने मेरे चैनल इंडेन स्टेडी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं स्टेडी से रिलेटिव वीडियो रोजाना लाता रहता हूँ नमस्कार दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कोसन देखते हैं किसी राज की सीमा में परिवरतन कौन करता है आंसर है आपका संसद नेक्स कोसन देखते हैं ग्राम पंचायत का गठन किस आर्टिकल में आता है आंसर है आपका आर्टिकल नमबर 40 नेक्स कोसन देखते हैं परिंदे किस की रचना है आंसर है आपका निर्मल बर्मा नेक्स कोशन देखते हैं सम्मिदान में संसोधन किस आर्टिकल में है आंसर है आपका आर्टिकल नंबर 366 नेक्स कोशन देखते हैं दीन पना को किसने बसाया आंसर है आपका हुमाईू दीन पना एक दिल्ली का सहर है नेक्स कोशन देखते हैं रो पिरमुख कौन है आंसर आपका अनिल कुमार धस्माना नेक्स कोशन देखते हैं महादेवी बर्मा को ग्यांट पिट पुरुषकर किस पुस्तक के लिए दिया गया आंसर आपका यामा Next question देखते हैं CISF के पिरमुख कौन है? Answer आपका सुरेंदर सीम Next question देखते हैं सम्मीदान संसोधन कितने प्रकार के होते है? Answer आपका 3 Next question है जमानिती अपराद किस अनुसूची में आता है? Answer आपका प्रिथम अनुसूची Next question है पुलिस बिना वारेंड के कैसे गिरिफ्तर कर सकती है? Answer है आपका सैयम अपराद 2C Next question है आपका राइवोसोम कहां पाय जाते हैं? Answer है आपका एंडोपलाजमा रेतु कुलम की उपरी सते पर Next question है बिस्व के नयाई दीसों की बेटा कहां हुई थी? Answer है आपका उत्तर प्रदेश ये करेंड का question है Next question है Miss Word 2017 कौन वनी? Answer है आपका मौनुसी छिल्लर Next question देखते है Surgical Strike किस दिन हुई? Answer है आपका 29 सितंबर 2016 इसमें 2017 दिया है जो की Miss Print है 29 सितंबर 2016 है आपका Next question देखते है नेपाल के प्रदान मंत्री कौन है? Answer है आपका Sir Bahadur देवगा Next question देखते है मतदादा दिवस कब मनाए जाता है? Answer है आपका 25 जनवरी Next question देखते है 42 मा संबीदान संसोदन कब हुआ? Answer है आपका 1976 Next question देखते है Y.U.S.E.N.A.P.R.M.O.K. कौन है? ट्री को मास्टर गिरन्ती कहा जाता है Next question देखते है A.U.S.E.N.A.P.R.M.O.K. में क्या है? Answer है आपका 22 भासा है Next question देखते है S.O.R.M.A.P.R.M.O.K. सबसे चोटा गिरह कौन सा है? Answer है आपका बुद्ध Next question देखते है किस बेद की रचना? गद और पद दोनों में की गई Answer है आपका यजूर भवेद Next question देखते है भारत में ग्रामिल छेत्रों में पाई जाने वाली बिरोजगारी कौन सी होती है? Answer है आपका प्रचन बिरोजगारी Next question देखते है Vitamin D का रसाइनिक नाम क्या है? Answer है आपका Kelsey Ferrol Next question देखते है UNESCO का मुख्याले कहा है? Answer है आपका Paris Next question देखते है Santi Niketan किस महापुरुष से संबंदित है? Answer है आपका Ravindranath Tagore Next question है आपका Simon Commission भारत का बाया Answer है आपका 3 February 1928 में Next question देखते है गरेलू इंसा में महीलाओं का सर्रक्षन अदिनियम के धारा 14 में क्या है? Answer है आपका Pramers है Next question देखते है Nगरपालिका के लिए निर्वाचन किस अनुच्छेत के तहत किया जाता है? Answer है आपका अनुच्छेत 243 का Next question देखते है Next question देखते है भारत की सम्मिदान सवा के सम्मिदानिक सलाकार कौन थे? Answer है आपका Sir B.N.Rau Next question है बावी अंदुलन के प्रवतक कौन है? Answer है आपका सैयद हमद Next question है बक्ती अंदुलन के प्रवतक कौन है? Answer है आपका संकराचार Next question है लंदन में इंडिया आउस की स्तापना किसने कीती? Answer है आपका स्याम जी किष्ण बर्मा Next question है एक गठा कितने गिरों के बराबर होता है? Answer है आपका तीन गिरे Next question है आपका हमबंड तोटा समझोता किन दो देशों के बीच हुगा? Answer है आपका भारत और स्री लंका Next question देखते है काला सोना किसे कहा जाता है? Answer है आपका कोईला Next question है बचपन वचा आंदोलन की सुरुवात किसने कीती? Answer है आपका केलासनास सत्यारती जिने नोबिल पुरोषकार से भी सम्मानित किया गया Next question देखते है FCC CC महीला वर्लकप 2017 में किसने जीता? Answer है आपका England Next question देखते है RBI के बरतवान गवर्नर कौन है? Answer है आपका और्जित पटेल Next question देखते है UNO की स्थापना कब हुई थी? Answer है आपका 24 अक्टूबर 1945 जो UNO 22 है 24 अक्टूबर को मनाये जाता है Next question देखते है आंदर प्रदेश का लोक नरत कौन सा है? Answer है आपका कुछी बड़ी Next question देखते है भारत के किस प्रदान मंतरी के जनल दिवस को सू सासन दिवस की रूप में मनाये जाता है? Answer है आपका अटल ब्यारी बचपेई Next question देखते है मेरू डंड की लंबाई कितनी होती है? Answer है आपका 42 से 45 सेंटिमीटर Next question देखते है संपत्ति का अधीकार कौन से नुच्छेत में? Answer है आपका 300 काम है Next question देखते है मानव सरीर में मासपेशियों की संक्य कितनी होती है? Answer है आपका 649 Next question देखते है समीदान को बनाने में कितना समय लगा? Answer है आपका 2 वर्स 11 मा 18 दिन Next question देखते है जिला नयाइदीस की नियुक्ति कौन करता है? Answer है आपका Governor Next question देखते है भारत में सामुदुईक बिकास कारकरम कब प्रारम किया गया? Answer है आपका 2 अक्टूबर 195 Next question देखते है सिक खालसा यानि की खालसा पंद की स्तापना किस ने की थी? Answer है आपका गुरू विंदे सिंग Next question देखते है धार के किले का पुनार रनवार किस मुस्लिम सासक ने करवाया? Answer है आपका मुहम्मत तुगलग Next question देखते है तार्म पासर संस्किर्टी से संबंद इस्तल किस के समीप है? Answer है आपका उज्जेन Next question देखते है सिक्छक दिवस कब मनाये जाता है? Answer है आपका 5 सितंबर Next question देखते है अंतराश्टी है सीमा सुल्क इबं उत्पात दिवस कब मनाये जाता है? Answer है आपका 26 जनवरी Next question देखते है RAM का पूरा नाम क्या है? Answer है आपका Random Access Memory Next question देखते है चंदेरी क्यों पिरसिद्ध है? Answer है आपका साड़ियों के लिए Next question है आपका Computer में जाने वाले डेटे को क्या का जाता है? Answer है आपका Input Next question देखते है Computer boot नहीं कर सकता यदि उसमें ना हो Operating System अगर Computer में Operating System नहीं होगा तो Computer boot नहीं करेगा Next question है आपका ATM का पूरा नाम क्या है? Answer है आपका Automated Tailor Machine यह थे आपके 12 दिसंबर 2017 से 15 दिसंबर 2017 के UPSI में आई हुए question दोस्तो अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल Indian Study को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और सेर के लिए नमस्कार दोस्तो जैहिन जैवारत